Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number eight. Observe the following pattern. तो हमारा ये पैटर्न दिया हुआ है, ठीक है, and find the value of this much. तो यहाँ पर देखिए क्या बोला है, वन इंटू टू, यहाँ पे पहले ब्रैकेट में सॉल्व कर लिया, one into two plus add कर दिया टू इंटू थ्री। तो हो क्या रहा है यहाँ पे कि जो, जो यहाँ पे सॉल्व कर रहा है, मतलब वन इंटू टू रखा है, वन और टू नंबर, यहाँ पर एक इंक्रीज करके रखा हुआ है बस। जैसे वन में यहाँ पे टू बढ़ा दिया, ठीक है, यहाँ पे वन था तो यहाँ टू हो गया, यहाँ टू है तो यहाँ थ्री हो गया। तो अब टू इंटू थ्री करके जब ऐड कर दिया तो मिला क्या यहाँ पे two into three into four upon three. तो हमें ये पैटर्न को ऑब्जर्व करना है, ठीक है, मतलब पैटर्न क्या चल रहा है। देखिए हो क्या रहा है यहाँ पर, मतलब कि यहाँ पर देखिए टू और थ्री है, यहाँ पे टू और थ्री है, तो पहले वाले यहाँ पर केवल इसमें जो है, यदि हम इतना में केवल देखें तो हमें मिल रहा है कि टू और थ्री, टू और थ्री यहाँ है, तो यहाँ भी टू और थ्री है, है कि नहीं। तो आप ऑब्जर्व करो कि टू और थ्री यहाँ है तो टू और थ्री यहाँ भी है, और यहाँ पर एक इंक्रीज करके रखा गया है फोर। अच्छा ठीक है, मतलब यहाँ पे केवल नहीं है, यहाँ भी देख लेते हैं। देखिए one into two plus two into three plus three into four, ठीक है। तो इस वाले में आप देखते हैं, इस वाले में क्या मिल रहा है, देखिए यहाँ पे थ्री इंटू फोर है, थ्री इंटू क्या है, सॉरी थ्री इंटू फोर है, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भी थ्री इंटू फोर है। थ्री और फोर पहले लिया गया, फिर फाइव को लिया गया, एक इंक्रीज कर दिया और नीचे थ्री है, यहाँ भी थ्री है, यहाँ भी थ्री है, यहाँ भी थ्री है, तो थ्री में तो कोई डिफरेंस नहीं हो रहा। और यहाँ पर जो पहले फर्स्ट टू जो नंबर्स हैं वही वही नंबर्स हैं जो यहाँ लास्ट में जो टू नंबर्स दिया हुआ है। अब देखते हैं थर्ड वाले में, तो one into two plus two into three plus three into four plus five four into five. तो फोर इंटू फाइव जो किया है, तो ये जो दो नंबर्स हैं फोर एंड ये फाइव, फोर और फाइव जो है यही है, देखिए फोर और यहाँ पर है और ये फाइव है, तो एग्जैक्टली वही है। और आगे एक इंक्रीज करके रख दिया सिक्स अपन थ्री, मतलब कि हमें बस लास्ट वाला लेना है और उसमें इंक्रीज करके मल्टीप्लाई कर लेना है और होल अपन थ्री कर देना है, यही करना है ना। तो पैटर्न हमने देख लिया कि क्या चल रहा है, तो हम सॉल्व कर लेंगे यहाँ पर सॉल्यूशन। तो इसकी वैल्यू होगी by carefully by carefully observing observing the given pattern we have value of Value of this much one multiplied by two plus two multiplied by three plus three multiplied by four plus four multiplied by five plus five multiplied by six is equal to क्या हो गया? देखिए लास्ट वाले जो डिजिट्स हैं फाइव एंड सिक्स, इनका यूज करेंगे हम, five into six into seven अपान एक बढ़ा देना है अपान थ्री, थ्री तो कॉमन रह रहा है। अब इसको सॉल्व करेंगे जो वैल्यू आएगी वही होगा, तो सॉल्व कर लेते हैं इसको। देखिए थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा सिक्स, फाइव टू जा टेन एंड सेवन, सेवेंटी हो गया। तो आपका सेवेंटी क्या हो गया, आंसर हो गया। क्लियरली समझ में आ गया आपको? मतलब यहाँ पे जो पैटर्न जो एग्जिबिट कर रहा था ये पैटर्न, ठीक वही पैटर्न यहाँ पे फॉलो कर लिया हमने और हमारा वैल्यू आ गया। और आप इसको सॉल्व करेंगे तो पाएंगे कि सेवेंटी ही आएगा। जैसे कि देखिए वन इंटू टू, टू आ गया, प्लस टू इंटू थ्री क्या आ गया, सिक्स आ गया, plus three into four twelve, plus four into five twenty, plus five into six thirty. अब ऐड करिए, देखिए थर्टी ट्वेंटी कितना है, फिफ्टी हो जाएगा, fifty and twelve sixty two, sixty two and six sixty eight, sixty eight and two seventy आ गया, है कि नहीं? तो कहने का मतलब है कि हमने जो ये पैटर्न बनाया ऊपर वाला बिल्कुल करेक्ट है, और जैसा सोच रहे थे हम लोग, तो हमारा आंसर आ चुका है सेवेंटी। यदि आपको अच्छा लगा सोल्यूशन तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स आपके लिए है। Thank you so much for watching, bye.